Dispersion वाले टॉपिक को कंटिन्यू करते हुए हम आगे आज की क्लास में पढ़ेंगे क्या क्या, वो आप यहाँ पे देख लेते हैं। देखिए लास्ट क्लास में हमने ख़त्म किया था एंगल ऑफ डिविएशन का फॉर्मूला, इसको हमने अच्छे से ड्राइव किया था। उसके बाद अब आज की क्लास में आप एक चीज़ को नोटिस करना कि हम एंगल ऑफ डिविएशन को ही मिनिमम एंगल पे पढ़ेंगे, यानी कि जो आपका डेल्टा था वो था एंगल ऑफ डिविएशन। अब इसी डेविएशन को आपको मिनिमम पे समझ, समझना है कि भाई मिनिमम डेविएशन होगा तब क्या होगा और क्यों होगा मिनिमम डेविएशन, ऐसी क्या ज़रूरत पड़ गई थी। और प्रिज्म फार्मूला को भी ड्राइव करेंगे, ठीक है। तो angle of minimum deviation and prism formula, इन दो चीज़ों को समझना है। देखिए आप अगर स्नेल्स लॉ लगाते हैं कहीं भी, अगर अप्लाई कीजिए स्नेल्स लॉ, तो स्नेल्स लॉ जो होता है वो होता है म्यू, यानी कि एक रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जो होता है वो हमेशा रेशियो होता है sine of I divided by sine of R के, राइट। ये हमारे पास स्नेल्स लॉ आ गया। अब अगर मुझे कुछ लिखना हो, सपोज कीजिए मुझे लिखना हो साइन ऑफ आई, तो मैं इसको ऐसा लिख सकता हूँ mu sine of R, right. इस चीज़ पर नोटिस कीजिएगा, ठीक है। ये हमने स्नेल्स लॉ लगा लिया। अब मान लीजिए कि from figure six C dot three star, ये हमारे पास पीछे एक डायग्राम क्या होगा, मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ, ठीक है। समथिंग यही वाला डायग्राम है अपना, ठीक है। इस डायग्राम में आपको कुछ चीज़ें ऑब्जर्व करनी है जो मैं आपको बताऊंगा अभी। Okay right, we find at minimum deviation there is only one angle of incident. अगर आप इस फिगर में ध्यान से देखें तो दो एंगल ऑफ इंसिडेंट है। एक बार एक, एक केस में यहाँ पे एंगल ऑफ इंसिडेंट हो रहा है और दूसरे केस में जो ये रिफ्रैक्टेड रहे इस सरफेस के लिए एंगल ऑफ इंसिडेंट बन रहा है। मतलब ओवरऑल दो बारी एंगल ऑफ इंसिडेंट हो रहा है। लेकिन जब हम स्मॉल डिविएशन की बात करते हैं, हम बात करते हैं स्मॉल डिविएशन की, तो वहाँ पे सिर्फ और सिर्फ एक ही बारी जो है वो एंगल ऑफ इंसिडेंट होता है सबसे पहले। दूसरी चीज़ तो यार यहाँ पे एक ही जो है एंगल ऑफ इंसिडेंट होगा। We must say that when delta, तो कब जो एंगल ऑफ डिविएशन है वो एंगल, अचानक एंगल ऑफ मिनिमम बन जाएगा। अगर एक ही, एक ही इंसिडेंट हो रहा है तो उस केस में जो भी एंगल ऑफ डिविएशन है वही पूरे सिस्टम का मिनिमम भी होगा। भाई वही मैक्सिमम वही मिनिमम सब कुछ वही है, क्योंकि डेविए इंसिडेंट ही एक बार हो रहा है, राइट। तो यहाँ पे I one की वैल्यू आई टू के बराबर हो जाएगी, राइट। I one और आई टू आपस में बराबर हो गए। तो स्नेल्स लॉ जब आप लगाओगे तो साइन आई, देखो यहाँ पे sine I is always equal to mu sine R, mu sine R, ठीक है। अब वो I one I, I one है और आर वन है। दूसरी बारी जो दूसरे सरफेस पे हो रहा था वहाँ पे are to और आई टू होगा, बट यहाँ पे आई टू are to सब कुछ बराबर हो चुके हैं, I one और आई टू जो है वो भी आपस में बराबर है। तो जो आई की वैल्यू होगी वो आई की वैल्यू आपकी I one के बराबर होगी एक ही, और आई की वैल्यू अगेन I to के बराबर भी होगी, ठीक है, क्योंकि यार एक ही बार इंसिडेंट हो रहा है ना, ठीक है। तो यहाँ पे I one और आई टू आपस में बराबर हो गए, वो आई के इक्वल हो गए, और सिमिलरली are one और are to बराबर हो गए, वो आर के इक्वल हो गए। जो ए था, ए क्या था आपका, ए वॉज your prism का एंगल, वो होता था हर बार आर वन प्लस में are to के इक्वल, ठीक है। इस बारी क्योंकि आपका आर वन और are to जो है वो आर के बराबर है, आर वन और are to जो है वो आर के बराबर है। तो यार यहाँ पे आर वन और are to की जगह आर आर लिख देंगे, आर और आर लिख दिया तो ये ए बराबर हो गया टू are, ठीक है। अब टू को इस तरफ भेजो तो आर जो है वो हो जाएगा ए बाई टू, are हो गया आपका ए बाई टू। नाउ जो आपका एंगल ऑफ डिविएशन है वो होता है, मैं लिखता हूँ यहाँ पे एंगल ऑफ डिविएशन हर बार ही होता है delta is equals to I one plus में I two, I one plus में I two minus of A, ये फॉर्मूला होता है। ये आप पीछे देख सकते हो, अगर मैं आपको पीछे दिखाऊं तो यार यहाँ पे इस ये जो फॉर्मूला बन के आया आपका delta is equal to I one plus में आई टू, ये, ये माइनस में ए, ये पूरा ए है, तो आप यहाँ पे देखो ये पूरा जो है ये ए है, ये ए है, तो ये, ये हमारे पास फॉर्मूला है I one plus I two minus में ए, ठीक है, मैं इसी की बात कर रहा हूँ। तो यहाँ पे I one और आई टू ये दोनों सेम चीज़ है, तो ये टू आई बन जाएंगे, ठीक है, और ये माइनस का ए आ गया यहाँ पे। अच्छा अब समझिए आगे कि ये जो ए है इस ए की जगह आप एक वैल्यू सब्सटीट्यूट कर सकते हैं, वो क्या सब्सटीट्यूट कर सकते हैं वो देखो आप। सबसे पहले तो आप ये समझो कि ए की जगह आप लिख सकते हो टू आर, ए की जगह आप लिख सकते हो टू are. दूसरी चीज़, इस आई की जगह आपको कुछ वैल्यू सब्सटीट्यूट करनी पड़ेगी और इस ए की जगह भी वैल्यू सब्सटीट्यूट करनी पड़ेगी। समझिए क्या क्या वैल्यू सब्सटीट्यूट करनी है, इसको मैं रब कर रहा हूँ। टुरुरुरुरु। ओके, अब तो ये, ये यहाँ तक क्लियर हो गया कि delta minimum is always equal to two times I minus A, या फिर आप चाहे तो इसको ऐसे लिख सकते हैं, यहाँ से आई को कैसे लिखेंगे, ए को आप उस तरफ भेजेंगे प्लस का हो जाएगा, तो डेल्टा मिनिमम के साथ ए हो गया प्लस का, आई अपनी जगह पे टू नीचे चला गया डिवाइड में, तो टू नीचे आ गया डिवाइड में, राइट। अच्छा एक और चीज़, जो म्यू होता है वो साइन आई अपॉन में साइन are होता है, ठीक है, म्यू जो होता है वो साइन आई अपॉन में साइन are होता है। अब आप इस पूरे ऊपर वाले को, इस पूरे इक्वेशन को साइन से डिवाइड और साइन से मल्टीप्लाई और साइन से डिवाइड करा देंगे, कोई फ़र्क तो पड़ेगा नहीं, मगर ये होगा क्या, ये हो जाएगा साइन ऑफ ए प्लस में डेल्टा मिनिमम डिवाइडेड बाई, ओके। अब एक और चीज़ समझिए यहाँ पे कि जो ये आई और आर है आपका, ठीक है, ये आई और आर जो इंसिडेंट और रिफ्रैक्शन है यहाँ पे, इसको हमें सब्सटीट्यूट करना है इन फॉर्म्स ऑफ म्यू, ठीक है, म्यू के फॉर्म में। तो यार मुझे ना यहाँ पे इस आई की जगह, आप कंफ्यूज हो रहे हैं, यहाँ पे देखिए इस आई की, ये आई की जो ये सारी वैल्यू आई है यहाँ पे आप पुट कर देंगे, ठीक है, तो आई की जगह आपने ये सारा पुट कर दिया, राइट, और आर की जगह, आर की जगह हमारे पास ए बाई टू है, तो आर की जगह हमने ए बाई टू पुट कर दिया, और यही आता है आपका, यही जो चीज़ निकल के आया, ये आया आपका प्रिज्म फार्मूला, ठीक है, ये है आपका प्रिज्म फार्मूला, राइट। आगे बढ़ते हैं, प्रिज्म फार्मूला क्या होता क्या है, इसको क्यों किस लिए यूज़ करते हैं, आप इसमें यहाँ से री-, रीड कर सकते हैं, आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है, तो ये समझ गए आप। ओके, अब बात करते हैं थिन प्रिज्म की। थिन प्रिज्म क्या होता है? A thin prism is that whose refracting angle और angle of prism is very small, बहुत ज़्यादा छोटा होता है उसका एंगल, उसे हम कहते हैं थिन प्रिज्म। और आप, आपने पीछे डायग्राम में प्रूफ किया होगा कि angle of deviation of ray of light on passing through a prism, एक प्रिज्म से जब लाइट रे पास करता है तो कितना डेविएट करता है, वो होता है दोनों इंसिडेंट रे को आप माइनस कर देते हैं प्रिज्म के एंगल से। स्नेल्स लॉ अप्लाई करेंगे, वही जनरली स्नेल्स लॉ म्यू बराबर होता है sine I divided by sine R, right. तो यार ये चीज़ अपना म्यू आ गया। अब आपको करना क्या है, आपको इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर देना है। तो क्रॉस मल्टीप्लाई जब आप करोगे तो यहाँ पे हो जाएगा sine I is equal to mu sine R, right, वही सेम चीज़ है। अच्छा, तो साइन आई यहाँ पे देखिए sine I mu sine R हो गया। अब मान लीजिए एंगल बहुत छोटा है तो ये साइन से साइन हट जाएगा, ये साइन और ये साइन हट जाएगा, तो आपका बचेगा आई, यहाँ बचेगा म्यू और यहाँ बचेगा आर वन, ये चीज़ बच गया। क्योंकि बहुत ज़्यादा छोटे एंगल है, थिन प्रिज्म की बात करनी है, एंगल बहुत छोटे हैं। तो अब आगे बढ़ते हैं। ए जो होता है वो होता है आर वन प्लस में are to, ये मैंने आपको बता रखा है। ए होता है एंगल ऑफ प्रिज्म हमेशा होता है आर वन प्लस में are to, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है, ठीक है। क्योंकि खैर ये वैल्यूज़ बहुत ज़्यादा छोटी है, ठीक है। तो हम, हम क्या कर सकते हैं, हम अपने कॉन्सेप्ट पे वापस आते हैं। देखो जिस तरीके से I one is equal to mu R one हो गया, ठीक है, यहाँ से देखिए I is equal to mu R, sine तो हट जाएंगे। सिमिलरली I to भी हो जाएगा म्यू are to, ठीक है, ये भी स्नेल्स लॉ लगा के निकाल लिया हमने, आई टू हो गया म्यू are to, right, और I one हो गया म्यू आर वन। अब आप एंगल ऑफ डेविएशन का फॉर्मूला लगाओ। एंगल ऑफ डेविएशन जो होता है वो होता है I one, यहाँ पे देखो I one plus I two minus R, I one की जगह क्या पुट करोगे, I one की जगह ये वाली वैल्यू पुट करोगे, राइट, म्यू आर वन, तो यहाँ पे पुट कर दिया mu R one I one की जगह, ठीक है। आई टू की जगह क्या पुट करोगे, आई टू की जगह पुट करोगे म्यू आर टू, ठीक है, ये म्यू आर टू यहाँ पे पुट कर दिया, mu R two minus of A, minus of A ये रहा, ठीक है। अब यहाँ से आप कॉमन निकाल लो, म्यू कॉमन निकाल लो, म्यू कॉमन निकाल लिया, आर वन और are to जो है वो अंदर बच गया, माइनस ऑफ ए अपनी जगह पे है, ठीक है। अब फिर ए भी कॉमन निकाल लिया तो ये हमारे पास इक्वेशन बन के आ जाता है। This is your prism, thin prism के केस में आपका फॉर्मूला बन गया, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट है dispersion of light. Dispersion of light एक ऐसा फेनोमेना होता है जिसमें लाइट की जो बीम्स होती है वो स्प्लिट हो जाती है, वाइट लाइट की जो बीम्स होती है वो स्प्लिट हो जाती है कॉन्स्टिट्यूएंट कलर्स में जब कभी वो प्रिज्म से पास होती है। तो ये प्रिज्म से जब ये वाइट लाइट पास होती है तो डिफरेंट डिफरेंट कलर्स में स्प्लिट हो जाती है। ऐसा क्यों होता है? अंदर उसको रिफ्रैक्शन का सामना करना पड़ता है। जब वो रिफ्रैक्शन का सामना करता है लाइट, वाइट लाइट रे, तो अलग अलग पाथ में बेंड हो जाता है, क्योंकि वाइट लाइट जो है वो कॉम्बिनेशन सेवन कलर का होता है, हर कलर अलग अलग एंगल पर रिफ्रैक्ट होता है, कोई ज़्यादा डिविएट होता है, कोई कम डिविएट होता है, तो अंत में वो सेपरेट हो जाते हैं डिविएशन की वजह से, ठीक है। जो ऑर्डर होता है इसका, इनका ऑर्डर होता है विबग्योर, सबसे पहले वायलेट, फिर इंडिगो, फिर ब्लू, फिर ग्रीन, फिर रेड, फिर ऑरेंज, ऑरेंज, फिर रेड, इस तरीके से ये डिविएट होते हैं। कारण क्या होता है? कॉज ऑफ डिस्पर्जन, ठीक है, जो डिस्पर्ज हुए हैं, अलग अलग डिस्पर्ज हुए हैं। ईच कलर है has its own characteristics wavelength, हर एक रंग के अपने अपने वेवलेंथ होते हैं, तो सबका अपना वेवलेंथ है, तो सब अलग अलग लेंथ पे बाहर की ओर निकलेंगे। कॉशी फार्मूला लगाना है, ये आपको जानना नहीं कॉशी फार्मूला क्या होता है, इसको म्यू से लिखते हैं, और ये होता है जो भी ए प्लस में B divided by lambda square, lambda आपका वेवलेंथ है, ए बी सी कांस्टेंट है, ठीक है, प्लस में सी डिवाइडेड बाई लैम्डा की पावर फोर प्लस में डी डिवाइडेड बाई, मतलब पावर्स में बढ़ती जाती है, ठीक है, टू की पावर एट, इस तरीके से कॉशी फॉर्मूला बन जाएगा। तो ये आपको समझना नहीं है, ठीक है। नॉर्मल जो हमने पीछे देखा था जब थिन प्रिज्म था तो वहाँ पे जो डिविएशन का एंगल था वो था mu minus one multiply by A, ठीक है। आपने देखा यहाँ पे ये आया था आपका थिन प्रिज्म के केस में mu minus mu minus one multiply by A, ठीक है। तो ये जो डिस्पर्जन हो रहा है वो भी थिन प्रिज्म पे हो रहा है। तो यार ये फॉर्मूला आपने अंत में जाके लिख देना है डिस्पर्जन के केस में, कंपलसरी होता है, राइट। ये चार्ट बना देना है आपको यहाँ पे वेवलेंथ और म्यू के, मतलब रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के रिलेशन में चार्ट दिया हुआ है, जिसका वेवलेंथ ज़्यादा उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कम, इस तरीके से, ठीक है। तो ये चीज़ आपने समझ लिया, ओके। नाउ नेक्स्ट है कि भाई जो म्यू है वो अलग-अलग होता है। म्यू मतलब क्या, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जो है हर एक रंग का अपना अलग-अलग होता है। तो किस हिसाब से म्यू वैरी करता है, देखो यहाँ पे नोटिस करो, जिसका लैम्डा, जिसका लैम्डा ज़्यादा, ठीक है, मतलब जिसका वेवलेंथ ज़्यादा वो सबसे उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कम, ठीक है। आप नोटिस कर सकते हो उसका फिर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ये नीचे, नीचे मैं दिखाने की कोशिश करता हूँ, ठीक है, उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कम, जिसका म्यू, जिसका लैम्डा ज़्यादा उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कम। तो जो रेड कलर होता है, ठीक है, रेड कलर होता है उसका सबसे ज़्यादा वेवलेंथ होता है, इसीलिए वो सबसे ज़्यादा क्या करता है, सबसे दूर तक जाता है वो, ठीक है, राइट। तो वेवलेंथ बहुत ज़्यादा है, मतलब बहुत लंबा लंबा उसका वेवलेंथ होगा। अब वेवलेंथ ज़्यादा है तो उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जो है म्यू जो है वो लेस होगा, वो लेस होगा, ये चीज़ ध्यान रखना, ओके। अब बात करते हैं एंगुलर डिस्पर्जन की। तो जब एंगुलर डिस्पर्जन की हम बात करेंगे तो एंगुलर डिस्पर्जन तब प्रोड्यूस होता है प्रिज्म के द्वारा जब एक white light different different angles में अपने उस पोज-, अपने कलर्स को रिलीज कर रही होती है। तो इसके कलर्स जो हैं वाइट लाइट के वो अलग-अलग एंगल्स पे निकल रहे होते हैं, यानी कि किसी का angle of deflection delta R है, किसी का भाई angle of deflection delta V है, जैसा रंग है वैसा एंगल ऑफ डिफ्लेक्शन होगा, तो उसे हम कहते हैं एंगुलर डिस्पर्जन, राइट। अब देखो एंगुलर डिस्पर्जन जो है किस पे डिपेंड करता है, रंग्स पे डिपेंड करता है। तो सबसे ज़्यादा जो डिस्पर्ज होता है वो वायलेट कलर होता है और सबसे कम होता है रेड कलर। तो एंगुलर डिस्पर्जन जो है वो, अ, क्या कहते हैं उसको, अ, ये जो आपका है, अम, डेल्टा, ठीक है, डेल्टा डिविएशन। तो deviation of violet minus deviation of red में से आप माइनस कर लो तो ये आ जाएगा एंगुलर डिस्पर्जन, ठीक है। कितना डिस्पर्ज हुआ है वो आपको यहाँ पे मिल जाएगा। अलग अलग रंग के निकाल लो, जैसे नॉर्मल जो डेल्टा का फॉर्मूला होता है थिन प्रिज्म के केस में वो होता है mu minus, mu minus one multiply by A, ये चीज़ आपने देखी है, mu minus one multiply by A, ये प्रिज्म के केस में फॉर्मूला होता है। अब हर एक कलर पे निकाल लो, ये वॉयलेट के केस में यहाँ पे वी लिख लो माइनस वन ए, रेड के केस में यहाँ आर लिख लो माइनस वन ए, ठीक है, ये सारी इक्वेशन आ गई। आपको क्या करना है, वॉयलेट में से रेड माइनस करना है, वॉयलेट में से रेड माइनस करना है। तो जो भी यहाँ पे वॉयलेट की वैल्यू होगी, जो भी यार इसकी वैल्यू होगी, इस वॉयलेट की वैल्यू ये वाली रही, इस रेड की वैल्यू ये वाली रही, यहाँ पे वैल्यूज पुट कर लो, सॉल्व कर लो, आपके पास ये आंसर निकल के आ जाएगा, ठीक है। तो यार ये चीज़ था आपका एंगुलर डिस्पर्जन, राइट।
ओके, नेक्स्ट है आपका डिस्पर्जिंग पावर। डिस्पर्जिंग पावर का मतलब होता है ये प्रिज्म की पावर होती है, वो ये डिफाइन करती है कि ratio of angular dispersion to the mean deviation produce by prism, ठीक है। प्रिज्म ने कितना किसी को डिस्पर्ज किया वो होता है डिस्पर्जिंग पावर। ज़्यादा डिस्पर्ज किया तो प्रिज्म की पावर ज़्यादा थी, इसको ओमेगा से रिप्रेजेंट करते हैं, राइट, ठीक है। अब यार नीचे जो है ना, ये आप जो लाइन लिखी हुई है, ये लाइन का मत, इस लाइन का मतलब ये है कि कितना वो थिन प्रिज्म के केस में, जो वो है, क्या कहते हैं उसको, डिविएशन है, वो है, उसकी वैल्यू है, राइट। अब डिविएशन हमेशा वॉयलेट माइनस रेड होता है, ठीक है, और उसकी वैल्यू जो है हमने अभी भी यहाँ से निकाल रखी है। आगे बढ़ते हैं, तो डिस्पर्जिंग पावर जब कैलकुलेट करोगे तो होता है एंगुलर डिस्पर्जन अपॉन में मीन डिविएशन। फिर से याद रखना, एंगुलर डिस्पर्जन अपॉन में मीन डिविएशन, ठीक है। तो एंगुलर डिस्पर्जन जो होता है वो वायलेट माइनस रेड का डिविएशन होता है, ठीक है, और मीन डिस्पर्जन जो है वो आप, आपका हमेशा डेल्टा होता है, ठीक है। तो इनकी वैल्यूज आपने इन दो, इनकी ओवरऑल वैल्यू जो है हमने ये निकाली है, ठीक है, आप यहाँ पे नोट कर सकते हैं, इनकी ओवरऑल वैल्यू जो है हमने ये निकाल रखी है, वी माइनस are की वैल्यू है, um, uh, refractive index of V minus refractive index of R multiply by angular, uh, angle of prism, ठीक है, ये एंगल ऑफ प्रिज्म है, ठीक है। चलिए, तो इस पूरे की वैल्यू तो हमने ये डाल दी, इसकी वैल्यू जो है हमेशा से ये होती है, शुरू से आपने स्टार्टिंग में ही देखा होगा, ठीक है, आपने स्टार्टिंग में देखा होगा कि जो डेल्टा की वैल्यू है, यानी कि जो डेविएशन की वैल्यू है वो ये है। तो आपने बस क्या करना है, सारी वैल्यूज पुट कर देनी है, ठीक है, angular dispersion divided by mean deviation, ये सारी वैल्यूज यहाँ पे पुट कर देनी है। और जब ये वैल्यू पुट कर दोगे, इसको सॉल्व कर लोगे तो ये वाला आपका आंसर निकल के आ जाएगा ओमेगा, ठीक है। तो ओमेगा याद रखना डिस्पर्जिंग पावर को कहते हैं, राइट। अभी आपको ये भी चीज़ समझ में आ गई डिस्पर्जिंग पावर क्या है। नेक्स्ट है आपका यहाँ पे, ओके, तो ये वही है एंगुलर डिस्पर्जन जो होता है ना, वो dispersing power multiply by mean deviation है। अब यहाँ पे देख लो ना, ये एंगुलर डिस्पर्जन है, ओके, तो ये एंगुलर डिस्पर्जन है और ये डिस्पर्जिंग पावर है। तो डिस्पर्जिंग पावर को मीन डेविएशन से मल्टीप्लाई कर दोगे तो ये एंगुलर डिस्पर्जन आ जाएगा। तो एक ये भी फॉर्मूला बन गया, ठीक है। ये दो तरीके से डिस्पर्ज होता है, एक तो dispersion without deviation, dispersion without deviation और dispersion with deviation with dispersion. तो ये हमें जानना नहीं है। आगे बढ़ते हैं, स्कैटरिंग की बात करते हैं। स्कैटर का मतलब क्या होता है, जब कोई अपने पाथ से भटक जाता है उसे हम कहते हैं स्कैटरिंग, ठीक है। जैसे मान लीजिए कि ब्लू कलर है, ब्लू कलर को ऐसे जाना चाहिए था, ब्लू कलर ही लेते हैं इसके केस में, ठीक है। तो ब्लू कलर को मान लीजिए ब्लू कलर को ऐसे जाना चाहिए, लेकिन अब रास्ते में उसको कुछ मिल जाता है यहाँ पे, तो इसकी वजह से, इसकी वजह से जो ब्लू कलर है, ये जो अपना ब्लू कलर है, ठीक है, ये इधर उधर, हम्म, इस तरफ इस तरफ चला जाता है। इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब वह स्कैटर हो गया, इस डायरेक्शन में इस डायरेक्शन में स्कैटर हो गया, यानी कि ऑब्स्टेकल की वजह से, ऑब्स्टेकल की वजह से जो ये ब्लू कलर था वो इधर उधर चला गया। ब्लू कलर ही क्यों, ब्लू कलर सबसे ज़्यादा स्कैटर होता है, राइट। तो ये स्कैटरिंग का मतलब होता है जब मीन पाथ से आप डेविएट हो जाओ। तो most of the beautiful phenomena like blue colour of sky, while white colour of clouds, ये सब सनराइज सनसेट, ये सब के सब स्कैटरिंग के ही फंडामेंटल्स हैं। Sunlight travels through earth atmosphere, it get scattered by large number and Numerous small particles present in atmosphere. तो ये ऑब्स्टिकल था ना जो मैंने आपको बताया था कि ये जा रहा है बीच में ऑब्स्टिकल है, ये ऑब्स्टिकल जो होते हैं ना एटमॉस्फेयर के बहुत सारे पार्टिकल्स होते हैं, डस्ट पार्टिकल भी हो सकते हैं, एटमॉस्फेरिक कंडीशन भी हो सकती है। होता क्या है कि इनकी वजह से इनको रिफ्रैक्शन करना पड़ जाता है, इसलिए इधर उधर डिस्पर्स हो जाते हैं, इधर उधर फैल जाते हैं, रिफ्रैक्ट हो जाते हैं। Scattering represent basically change direction of light, ठीक है, जाना जाना इसको इस तरफ था, चला गया इस तरफ, तो डायरेक्शन बदल गया तो स्कैटर हो गया। ओके, अब देखते हैं कि जो इंसिडेंट रे ए उसका एम्पलीट्यूड है, लैम्डा उसका वेवलेंथ है, वी वॉल्यूम है, और ए जो है वो scat, amplitude of scattered light है, आर जो है डिस्क, uh, उसका, uh, क्या कहते हैं उसको, डिस्टेंस है स्कैटरिंग का। इन सब के बेसिस पर हम एक टर्म डिफाइन करेंगे A. A is what, again यहाँ पे देखो ए जो है एम्पलीट्यूड है स्कैटरिंग लाइट का, जिसका लाइट स्कैटर हुआ है, ठीक है, अब लाइट स्कैटर हुआ है, इसका एम्पलीट्यूड कितना है, इसको हम स्मॉल ए कहेंगे, यही हमें निकालना है यहाँ पे। तो यार स्मॉल ए जो होता है वो capital A multiply by V divided by R lambda square. Capital A is obviously your, यहाँ पे देखो एम्पलीट्यूड है इंसिडेंट लाइट का, शुरू शुरू में तो ये इंसिडेंट लाइट है तो इसका ही एम्पलीट्यूड हो गया। वी की बात करते हैं, वी वॉल्यूम है, ठीक है, पार्टिकल का वॉल्यूम क्या है, आर आपका स्कैटरिंग डिस्टेंस है, मान लो कि ये इसको जाना ऐसे था और चला गया इधर, तो ये आपका आर निकल के आ गया, इतना इतना डिविएट हुआ है। ओके, नेक्स्ट लैम्डा जो भी उसका वेवलेंथ होगा, ठीक है, तो ये आप निकाल लोगे, इसी तरह इंटेंसिटी निकाल लोगे, ठीक है। ओके चलो लास्ट है rainbow. Rainbow is a spectrum. तो रेनबो होता क्या है, सीन ये है कि अगर मान लो रेनबो मैं आपको समझाने बैठूँ तो ये ना, ये क्लाउड्स हैं, ठीक है, सॉरी ये रेन ड्रॉप्स हैं, रेन ड्रॉप से ऐसे वाइट लाइट गया, अब ये मीडियम वन है और ये रेन ड्रॉप के अंदर मीडियम टू होगा, तो जब दो मीडियम मिलता है तो रिफ्रैक्शन करता है, राइट, तो वो रिफ्रैक्शन करता है, रिफ्रैक्शन करता है, साथ में यहाँ पे डिस्पर्जन भी होता है। क्यों? क्योंकि ये वाइट लाइट है, ठीक है। अब ये वाइट लाइट जो है वो दूसरे मीडियम के इस सरफेस पे स्ट्राइक करता है, तो यहाँ पे सेकंड मीडियम मिलने की वजह से ये डिविएट हो जाता है। अब क्योंकि डिविएट हो गया तो अलग-अलग पार्ट में डिविएट होता है, तो यहाँ पे टोटल इंटरनल नहीं, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन गलत बोल दिया यहाँ पे, ठीक है। तो ये अलग-अलग, अलग-अलग एंगल पे डिविएट हो गया, जब बाहर निकलता है, इसके बाहर इसके इंसिडेंट रिफ्रैक्टेड निकलते हैं तो ऐसा लगता है कि वाइट लाइट स्प्लिट हो गया सेवन कलर में, तो बीच में इस जगह पे तो रिफ्रैक्शन हो रहा है, यहाँ पे डिस्पर्जन भी हो रहा है, तो वाइट लाइट जो है वो एक तरह से डिस्पर्जन का फेनोमेना शो कर रहा है। किसकी वजह से? रेन ड्रॉप्स की वजह से। तो जब सनसेट सनलाइट होता है उसी वक्त हमेशा रेनबो बनता है, यही कारण है कि सनलाइट वाइट लाइट देगा और रेन ड्रॉप्स जो है उसको मीडियम प्रोवाइड कराएगा। तो ये रेनबो था, दैट्स इट।